नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं Coffee With Sumeet Jain। दोस्तों, आप सबको जैसे मुझे चिंता है, आप सबको भी चिंता है, क्या मोदी जी जीतेंगे? मैं आपको कुछ उदाहरण दूंगा कि क्या जीतेंगे या नहीं जीतेंगे। उसके बाद फैसला आपके ऊपर है कि क्या हो रहा है और क्या होना चाहिए। दोस्तों, आपको मालूम है कि पीएम मोदी वो पांच घंटे सोते हैं, एक घंटा ध्यान करते हैं और बाकी अठारह घंटे वो काम करते हैं। और भाई ये काम वो पिछले पहले जब सीएम थे तब तेरह साल लगे रहे, अब दस साल पीएम बनते हुए यानी कि तेईस पच्चीस साल हो गए उनको हमने यही कुछ करते देखा है, तीन सौ पैंसठ दिन, और कभी छुट्टी नहीं लेते हैं, आराम नहीं करते हैं, कहीं जाते हैं आते ही कोई ना कोई प्रोजेक्ट को देखने चले जाते हैं, किसी मीटिंग को रख लेते हैं, मतलब कि एयरपोर्ट के ऊपर मीटिंग कर रहे हैं, घर में मीटिंग कर रहे हैं, कुछ ना कुछ करते ही रहते हैं। इतनी उम्र में कभी वो समुद्र के नीचे चले जाते हैं, कभी वो फाइटर प्लेन चला रहे हैं। और भाई ये आदमी है कि क्या है? और आपको क्या आश्चर्य नहीं होता कि ये आदमी को कुछ होता नहीं है, कभी बीमार नहीं पड़ते, और भगवान करे ऐसा ही रहे। मैं कोई दुआ नहीं कर रहा हूं, कोई प्रे नहीं कर रहा हूं, लेकिन आपको मालूम है कि जो ऐसे लोग होते हैं इनको मैं सनकी बोलता हूं। सनकी ये होते हैं जिनको सिर्फ एक ही चीज है, राष्ट्र से प्यार। आप वोट करने नहीं जा रहे, उसे परवाह नहीं है, वो अपने काम पे लगा है। और दुनिया ऑलरेडी जून के बाद मीटिंग्स फिक्स भी कर रही है। अब तो मिलोनी ने मोदी जी को इनविटेशन भी दे दिया ऑलरेडी कि जी सेवन की मीटिंग हो रही है, मोदी जी तुसी तो मेरे को आना ही है। ये तो हालत है। अब जो ये लोग होते हैं जो राष्ट्र प्रेम में डूबे होते हैं, आप इतिहास की किताबें उठाकर देख लीजिए, इनके पास दिव्य शक्तियां भी होती हैं। क्यों? क्योंकि ये ध्यान साधना भी साधना भी करते हैं, योग भी करते हैं, और इसका जो तप होता है वो इनका कवच बन जाता है ऐसे लोगों का, ऐसे राज भक्तों का, राम भक्तों का ये कवच होता है और इसे कोई भी झुटला नहीं सकता। यानी कि कृपा होती है ईश्वर की बेशुमार, जो इन्हें बचाकर भी रखती है और इनसे बड़े-बड़े कार्य भी कराती है। अब आप देखिए मोदी जी ने क्या किया, उन्होंने राष्ट्र कुटुंबकम, कुटुंबकम का नारा दिया, विश्व एक फैमिली है उसका नारा दे दिया। भाई ऐसा रास्ता दिखाया पूरे दुनिया को और भारत को भी, जो दुनिया को हैरान कर दिया। आज जो वर्ल्ड के लीडर्स एक दूसरे को मिलते हैं, स्पेशली भारतीय लोगों को मिलते हैं, तो हाथ जोड़कर नमस्ते के रूप में करते हैं। हाथ मिलाने का सिस्टम ही खत्म कर दिया, हाथ खोलकर गले मिलने का सिस्टम शुरू हो गया है। क्या आप सोचते हैं कि दुनिया में कभी ऐसा आपने कभी देखा था कि भारत का प्रधानमंत्री जाए और उसे गले मिलकर मिला जाए जैसे, जैसे कि कोई दोस्त मिल रहे हो? जब इतनी कृपा ऊपर वाले की हो, भगवान की कृपा हो मोदी जी के ऊपर, क्या वो आदमी हार सकता है? मैं आज कोई इमोशनल वीडियो नहीं बना रहा, मैं हिस्ट्री को देख के बोल रहा हूं। क्या हमें अपने सनातन के ऊपर विश्वास है कि ये सनातन की पावर है जो हार नहीं सकती ये सनातन की धरती पर? हम कोई Pakistan के इलेक्शंस की बात नहीं कर रहे जहां पे कोई वाली वारस ही नहीं है उनका, ना अल्लाह ना भगवान, कोई भी नहीं। और ये भारत है। और मोदी जी उन चंद लोगों में आते हैं जिनके ऊपर ऐसी दिव्य शक्तियों की, जिसको बोलते हैं कि एक प्रोटेक्शन है। और भाई तेरह साल पहले, मैंने पहले बताया आपको, तेरह और दस साल, तेईस साल से बीमार नहीं पड़े और ऐसा ही रहेगा। क्यों? क्योंकि इनके ऊपर इतनी दुआ हो रही है कि इन्हें कुछ हो जाए, ये मर जाएं, कट जाएं, कुछ भी हो जाए, लेकिन कवच ही इतना स्ट्रांग है हमारे सनातन का कि इस बंदे को कुछ होता नहीं है। आपको मालूम है पंजाब में इनको मारने की भी कोशिश की गई थी सोनिया गंदगी की तरफ से, क्या कुछ हुआ? नहीं, उन्हें पहले ही भांप लिया, वो वापस चले गए। और उन्होंने बोला भी आकर अपने सीएम को बोल देना कि मैं जिंदा वापस जा रहा हूं, यानी कि इनके मुंह पे तमाचा भी मार के आए। और देखिए दोस्तों कि आप मेरे से हो सकता है सहमत नहीं हो कि यार स्पिरिचुअल पावर से भी कोई आदमी जीत सकता है। मैं आपको आपकी सोच के ऊपर आपको दोष नहीं दूंगा, क्योंकि हमें जो स्पिरिचुअल पावर है हमारे भारत की, सनातन की, इससे दूर रखा गया। ये बोला गया ये तो यार बेकार की चीजें हैं, इसमें क्या पड़ा है। लेकिन दुआ करने जाते हैं अगर आप अजमेर शरीफ में तो वो तो लग जाएगी, यानी कि वो काम आएगी, लेकिन मंदिर में जाके पूजा करने से आपको कुछ नहीं होगा। ये बचपन से हमें पढ़ाया गया हमारी गंदी किताबों में, जो गंदगी परिवार की तरफ से बनाई गई थी हमारे सनातन को नाम खराब करने के लिए। अब आपके दिमाग में ये बातें आ रही होंगी, स्वाभाविक है, इसलिए मैं आपको दोष नहीं देता हूं। लेकिन आप सोच के देखिए कि जो हमारे देश है उसमें कितने प्रधानमंत्री, कितने बड़े-बड़े नेता बने, लेकिन उन्होंने देश के लिए काम करने से ज्यादा अपने परिवार के ऊपर काम करना ज्यादा पसंद किया। और आप समझ सकते हैं मैं किन किन की बात बोल रहा हूं। वो kejriwal हो, वो ममता बनर्जी हो, वो आपका अखिलेश हो, वो शरद पवार हो, कोई भी हो, इन सब ने अपने परिवारजनों को अरबों खरबों के पति बना दिया। और ये मोदी जी हैं, वो कितने कम बार अपनी माताजी को मिलने गए, उनका हालचाल पूछने गए, उनसे आशीर्वाद लेने गए, लेकिन क्या कभी आपने एक बार भी उन्हें अपने भाईजनों को मिलने देखा है, गए हो? कभी भी नहीं। और उनके भाई हों, भतीजे हों, कितने साधारण जीवन में रहते हैं ये आप सबको मालूम है। कोई छोटी सी कंपनी में बाबू है, कोई सुपरवाइजर है, कोई क्लर्क है, वो पहले भी वही था, इनका भाई प्रधानमंत्री बन गया तो भी उनकी जीवन में कोई सुधार नहीं है, क्योंकि इन्हें परवाह ही नहीं है। वो जो बाकी देश के लिए कर रहे हैं उनके लिए भी उतना ही कर रहे हैं, बस दैट्स इट, कोई मीटिंग नहीं। और कभी आपने सुना कि कभी ऐसा होता है, वो भी भारत जैसे देश में? और भाई पहले जो होते थे लीडर्स, चलो महात्मा गांधी को एक लीडर बोल देते हैं, गोपाल कृष्ण गोखले थे, नेताजी सुभाष चंद्र बोस थे, सावरकर थे, लाल बहादुर शास्त्री थे, राम मनोहर लोहिया लोहिया थे, जयप्रकाश नारायण थे, ऐसे ऐसे नेता, अटल बिहारी वाजपेयी, ये बहुत कम लोग हैं जिन्होंने इसी तरीके से काम किया देश के लिए, अपना जीवन बलिदान दे दिया, समर्पित थे पूरे के पूरे। अब आप बोलेंगे यार इतने बड़े बड़े नामों में आपने मोदी जी का नाम जोड़ दिया। ओ भाई मैं जोड़ नहीं रहा हूं, चलो मैं कहता हूं मोदी जी कोई महान पुरुष नहीं है आपकी नजर में, मान लिया। जिनका नाम मैंने लिया वो तो महान पुरुष थे जिन्होंने देश के लिए काम किया, लेकिन जब वो काम कर रहे थे क्या आपने उनको महान बोला? आंसर है नहीं। आपने भी उनको मरने के बाद ही महान बोलना शुरू किया, पहले आपको भी किसी की महानता दिखी नहीं है। मोदी जी के साथ भी ऐसा ही है। आज आप उनको गालियां निकालते हैं, voting करने भी जाते नहीं हैं, लेकिन जब ये अपने जिसको बोलते हैं पॉलिटिकल करियर से संन्यास ले लेंगे, उसके बाद आप इन्हें भी राष्ट्रवादी बोलना शुरू करेंगे और उसके बाद इनकी तारीफ भी करेंगे। आज गाली निकालेंगे और मोदी ने ਸਾਡੇ ਲਈ ਕੀਤਾ ਕੀ है। मैं कि यही हिंदुओं की तरफ से आता है, मुसलमान तो चलो बोलते ही नहीं, उनको तो पप्पू ही अच्छा लगता है, क्योंकि पप्पुओं को पप्पू ही अच्छे लगते हैं, तो इसलिए वो गधों को गधा ही अच्छा लगता है। हम हिंदू हिंदुस्तानियों की बात करते हैं, हम इंसानों की बात करते हैं जो कि हिंदू है या सनातनी है। सनातनी है या हिंदू है, वो आज भी मोदी से प्यार करेगा, लेकिन उन्हें महान पुरुष नहीं बोलेगा, क्योंकि जब आदमी जीवित होता है कोई भी उनको टैग नहीं दिया जाता। लेकिन दोस्तों आप मुझे एक चीज बताइए, क्या मोदी जी की जो फॉरेन पॉलिसी है या उनका काम करने का तरीका है, आपको नहीं लगता कि अनोखा है? उन्होंने सारे जो ओल्ड सिस्टम थे सारे तोड़ के रख दिए। एक चाय वाले ने इतने गहरे जो पॉलिसीज बनाई हुई थी गांधी फैमिली की, उन्हें तोड़ कर रख दिया। और भाई एक मिनट की तो वीडियो बनाई है मोदी जी ने, राहुल गांधी का जो पूरा का पूरा पर्चा था मैनिफेस्टो ऑफ 2024, उसे फाड़ कर फेंक दिया और सारा देश जागरूक हो गया कि ये गंदी फैमिली हमारे साथ क्या करने वाली है, हमारे जीते जी हमारे पैसे छीन लेगी और मरने के बाद भी वो पॉलिसी बना रही है कि हमारी 50 टू 60 परसेंट जो हमारी संपत्ति है वो भी लूट ले जाए, और किसको दे? मुसलमानों को। और दोस्तों आप याद रखना कि हमेशा ही इतिहास में जो आदमी चला जाता है, बीत चुका होता है, उस that means कल को हम पुराने कल को ही याद करके उसे बोलते हैं कि यार हमें हमने अगर मोदी जी को सपोर्ट किया होता ना, आज भारत कुछ और होता। आज भी लोग बोलते हैं कि 10 सालों में अगर मोदी जी ने इतना काम कर दिया, काश ये 15-20 साल पहले आए थे, आज China हमारे सामने कुछ होता ही नहीं। ये होता है जब हम कल को जाकर कल की सोचना शुरू करते हैं। आज हम कभी भी सोचते नहीं है ना फ्यूचर की ना पास्ट की। और ये जो लिब्रांडू हैं, ये कांग्रेसी हैं, ये क्या कर रहे हैं? ये चाहते हैं कि किसी तरीके से चिपटा जाए, खींचा जाए, छीना जाए इस सत्ता को और मोदी जी को तिहाड़ में पहुंचाया जाए। ये इनकी मंशा हर रोज बोलते भी हैं, जाहिर करते हैं। कोई कहता है इनका खून कर दूं, कोई कहता है टुकड़े टुकड़े कर दूं, कोई कहता है तिहाड़ में जब भेजेंगे इनको भी, इनके मंत्रियों को भी, और जिन जिन लोगों ने इनको सपोर्ट किया उन्हें तो हम सबक सिखाएंगे कि मोदी की सपोर्ट तुमने की की, यानी कि आप और मैं जो मोदी को सपोर्ट करते हैं उनके कामों के लिए, इन्हें सबक सिखाया जाएगा। यानी कि मोहब्बत की दुकान में हमारे गर्दे कट-, काटे जाएंगे और हमारी जो बीवियां हैं, बेटियां हैं, उनकी नीलामी की जाएगी, वहां पर हलाला कराया जाएगा उनकी मोहब्बत की दुकान पे। और ये सारे प्रधानमंत्री को धूल चटाने में लगे हुए हैं, सपने देख रहे हैं, उन्हें भी और हमें भी। और आप हो कि उन्हीं की भाषा बोलते जा रहे हो। दोस्तों, ये बात जो आपसे बहुत, बहुत बोल रहा हूं मैं, दिल से बता रहा हूं आपको मैं, ये सब जानते हैं कि इस सरकार को हटाने में कोई कम शक्तियां नहीं लगी हुई, बाहरी शक्तियां भी हैं, देश के अंदर जो गद्दार बैठे हैं, ये लिब्रांडू, राजदीप सर से सुदाई, वो फटी हुई शेरवानी, बरखा दत्त, ये सारे लोग प्लस और कितने नाम हैं जो हर रोज लगे हुए हैं इनके खिलाफ वीडियोस बनाने के लिए। और रवीश कुमार बैठा है और जर्मन शेफर्ड बैठा है हर रोज, और मिलियंस ऑफ व्यूज हैं उनके। कोई तो है जो उनके वीडियोस को वायरल कर रहा है, कोई तो है ये अंतर्राष्ट्रीय जो लिब्रांडू हैं, इनके पास मसल पावर है सिस्टम की, पैसे की, और ये सब लगे हुए हैं नए नए इंटरनेशनल टूल किट क्रिएट करने में, ताकि मोदी को बुरी तरह से हराया जाए, ताकि दोबारा से कभी भी कोई और राष्ट्रवादी इस देश के ऊपर बैठ ना पाए। कभी वो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट लेके आते हैं, कभी जॉर्ज सोरोस लग जाते हैं, ये सारे लगे हुए हैं एक ही काम में कि मोदी को हराना है। मैं आपसे पूछता हूं कि ऑपोजिशन का एजेंडा क्या है? मोदी को हराना। इंटरनेशनल पावर्स का एजेंडा क्या है? कि मोदी जी आंख में आंख डाल के बात करते हैं, ये सानू बर्दाश्त नहीं है, इनको हराइए। लेकिन देश में मोदी जी का जो काम है इतना किया हुआ है कि मुझे अभी भी लगता है कि मोदी जी का काम प्लस जो स्पिरिचुअल पावर उनके साथ है वो उन्हें कामयाबी दिलाएगी। आप वोट करने जाएं ना जाएं, फिर भी कामयाबी आएगी। क्यों? क्योंकि उसका रीजन है, ब-, मोदी जी के पास कोई पर्सनल एजेंडा नहीं है, उनका एजेंडा एक ही है, मेरा देश दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित भारत बनना चाहिए।
क्या आपने कभी भी ये स्टेटमेंट कभी सोची भी थी कि भारत एक डेवलप्ड कंट्री बन सकता है? ये सपना दिया है मोदी जी ने, और सपना नहीं है, इसके ऊपर काम भी किया है। और हमने देखा है कि जैसे पूरे देश में डेवलपमेंट का काम चल रहा है, दुनिया की कोई ऐसी शक्ति नहीं है या कंपनी नहीं है जो भारत में नहीं आना चाहती। जैसे ही मोदी जी अगर तो 400 प्लस ले आए, दोस्तों मैं आपको गारंटी देता हूं, मैं भी पॉलिटिकल साइंस का और ये economics का मैं स्टूडेंट हूं, मैंने एक चीज देखी है, जब आपके पास शक्ति होती है दुनिया आपके कदमों में आती है, आपको सलाम करती है। और यही कुछ होगा अगर मोदी जी 400 प्लस लेकर आ गए। इसका मतलब है दुनिया को पता लग जाएगा कि बहुत स्ट्रांग गवर्नमेंट है, स्ट्रांग डिसीजन लेने वाली है। वो सारे यहां पर आएंगे, मोदी जी हम यहां पर यूनिट लगाना चाहते हैं, आप बताइए हमें आप कैसे सपोर्ट करते हैं। फिर टर्म्स होंगी भारत की और उसके लिए 400 प्लस चाहिए। आप, मैं दोबारा बोल रहा हूं, आप चिंता कर रहे हो कि क्या मोदी जी जीतेंगे? यस, मोदी जी जीतेंगे। अब लड़ाई जीत हार की रही नहीं, अब तो यह है कि क्या कंप्लीट जीत है या लड़ते पटकते हम देश को आगे लेके जाएंगे, वो हमारे हाथ में है। क्या 400 प्लस हम लेकर आ सकते हैं मोदी जी के लिए या नहीं रहे लेके आ सकते। और विश्व जो विकसित भारत है, यानी कि डेवलप्ड भारत है, उसकी तरफ भारत चल रहा है। अभी बहुत लंबी रेस है ये, ये इतनी जल्दी नहीं होगा। लेकिन मोदी जी कहते हैं 25 साल में मैं करके दिखाऊंगा, 10 साल में मैंने कर दिया, फाउंडेशन रख दिया, अब इसके ऊपर गाड़ी दौड़ाने का टाइम आ गया है। और मैंने अभी वीडियो बनाया था एक, मैं आपको एक, एक उदाहरण देता हूं। जो एक नई ट्रेन निकाली है भारत ने, और वो देखने वाले हैं जो डब्बा बनाया उन्होंने, ए क्लास 5 स्टार होटल की तरह है। जब मैंने उसे वीडियो लगाया तो लोगों ने बोलना शुरू कर दिया, इस ट्रेन का फायदा क्या है, इसमें क्या गरीब आदमी जाएगा, क्या हर चीज इस देश में गरीबों के लिए बनेगी, क्या जो अमीर रहते हैं जो अफोर्ड कर सकते हैं उनके लिए कुछ नहीं बनेगा, क्या हम अपने दुनिया में अपनी जो छवि है वो गरीबी वाली रखना चाहते हैं। ये जो मानसिकता हमारे दिमाग में बैठ चुकी है कि हर चीज कोई अच्छी बनेगी, और भाई ये तो मोदी जी ने ना अदानी अंबानी के लिए बनाई है, ये हमारे लिए तो है ही नहीं, ये गरीबों के लिए तो है ही नहीं। ये जो मानसिकता है यही हमें डेवलप नहीं होने देती कि हम एक विकसित भारत बन सकें। इस चीज को आपको निकालना पड़ेगा। ये जो मेंटेलिटी है ये कांग्रेस की डाली हुई, ये आपके अंदर तक बैठ चुकी है, तभी आप ना तो बाहर निकल के voting करते हो, ना ही देश को एक तरक्की की तरफ ले जा रहा है कोई आदमी, वो आप खुद भी बर्दाश्त नहीं कर पाते। लंबी लंबी फेंकते रहते हो सिर्फ वीडियोस के ऊपर आकर अपना गंदा जो बोलते हैं ना एक बेहुदा, आप अपनी टिप्पणियां करते हो।
लेकिन जो विजन है विकसित भारत की, वो देखना ही पसंद नहीं करते। यानी कि आप खुद भी अपने आप को गरीबी में ही देखना चाहते हो, लाचार टूटा हुआ देश आपको अच्छा लगता है, विकसित भारत आपको अच्छा ही लग-, नहीं लगता। इसको बोलते हैं पुअर मैन्स मेंटालिटी, जिसमें कांग्रेस ने आपको बिठा दिया। आपको सब कुछ फ्री में भी दिया जाए तो भी आप प्रसन्न नहीं रहेंगे। क्यों? आपको गरीबी में रहने की आदत पड़ गई है। आपको लाचारी दिखती है जो अपनी, उसमें आपको खुशी मिलती है। जब आपके देश को गालियां पड़ती हैं आपको हंसी आती है, लेकिन जब आपको कोई बोलता है कि yes we are proud of India now, आपको घिन आती है उस चीज़ों से। आप सोचिए, देखिए कांग्रेस ने आपके मानसिकता के साथ क्या कुछ कर दिया, इतना खिलवाड़ कि आपको अपनी तरक्की से ही नफरत होने लग गई है। ये है जो कांग्रेस ने किया आपके साथ, और मोदी जी इसी चीज़ों को तोड़ रहे हैं। क्या एक नॉर्मल इंसान एक काम कर सकता है? मेरा आंसर है नहीं। ये वही कर सकता है जिसके पास कोई दिव्य पावर हो, और यही दिव्य पावर उन्हें जिताने वाली है। और दोस्तों, बहुत देर से हम एक राष्ट्रवादी नेता की वेट कर रहे थे जो भारत को आगे ले जाए, और इसी राष्ट्रवादी ताकतों की हमें भी जरूरत है अगले 15-20 साल के लिए। मोदी जी हैं, मोदी जी के बाद कोई और आएगा। लोगों ने बोला क्या 29 में जीतेंगे, क्या 34 में जीत जाएंगे मोदी जी? ओ भाई, मोदी जी के पास और इतनी स्ट्रांग टीम है। अभी तो आपने अमित शाह देखा है, अभी उसके बाद जयशंकर जी बैठे हैं, उसके बाद योगी जी बैठे हैं। इतने बड़े बड़े नेता हैं जो सारे राष्ट्रवादी हैं, चपेड़ मारते हैं ऐसी कि 5-5 साल तक तो उंगलियों के निशान अगले के मुंह से उतरते नहीं हैं। अब आप सोचिए, अभी हैं ये फिलहाल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, ये सबसे बड़ा ब्रांड बन चुके हैं आज की डेट में, भारत में भी और दुनिया में भी। और इन्हें हराना कांग्रेस जैसे टुच्चों के लिए तो इम्पॉसिबल है। दुनिया की सारी ताकतें भी लग जाएं तो भी इन्हें हरा नहीं सकती। आप इसका तो विश्वास रखिए, हारेगा तो नहीं कभी मोदी। हाँ, 400 प्लस लेकर आएगा नहीं आएगा, ये अब हमारे ऊपर और दिव्य शक्तियों के ऊपर डिपेंड करता है कि मोदी जी से और कौन से बड़े-बड़े काम इस देश के लिए वो करवाना चाहते हैं। शायद उनकी भी पेशेंस खत्म हो गई थी कांग्रेस के कुकर्म देखकर इस देश के ऊपर, जो उन्होंने कुकर्म करे हैं तुष्टिकरण के चक्कर में। हम सनातनियों को कैसे दबा के रखा, ये वो भी अब बर्दाश्त नहीं करना चाहते। इसलिए मोदी जैसे आदमी को भेजा है जो राष्ट्रवादी है और उसको पूरी कृपा उसके ऊपर रखी हुई है, पूरा आशीर्वाद उनके ऊपर रखा हुआ है। इसलिए आप उसके चिंता मत कीजिए कि आएगा मोदी या नहीं, आएगा तो मोदी ही। लेकिन अब उनको लेके आना है 400 प्लस पे। वो मैं छोड़ता हूं ये सारा आपके ऊपर भी मुझे कोई विश्वास नहीं है कि आप कितना सपोर्ट करेंगे, कितने लोगों को अपने साथ लेकर जाएंगे voting कराने के लिए। ये मैंने अभी अपना केस अपने देश का रख दिया है भगवान के चरणों में कि आप ही हमारा भला करें। अब तक आपने बचाया है, इस बार भी बचाएं, क्योंकि सनातनी ने ना तो कभी पहले कोई हा-, काम किया अब देश के लिए, ना अभी करेगा। आराम से सोएगा फ्री के 200 यूनिट में। Thank you दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम, जय Shri Ram from China.
Hi there. If you liked the video, please don't forget to smash the like button, subscribe to our channel, and activate the bell icon so that you receive all notifications whenever we upload a new video. Thanks for watching.